हेलो दोस्तों पूर भी क्रेशन में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए नया पैटर लेके आई हूँ देखना आप इसे कायडिकन में भी डाल सकते हो जैन सॉर्टर में भी डाल सकते हैं बेबी फ्रोक में भी डाल सकते हैं मैं दसनमर की सलाई से बना रही हूँ और नॉर्मल बूल है और मैंने इसमें 38 फंदे डाले हैं इस बुनाई को बनाने के लिए चलिए हम आपको बताने जा रहे हैं बुनाई कैसे बनानी है इसमें 8-8 फंदों की बुनाई है यह देखना यह जो मैंने बुनाई डाल रखी है यह आठ फंदे में बुनाई डालनी है और यह आठ फंदे ही बीच में मैंने दो उल्टे दो सलाई उल्टी और दो सीधी बनाई है इसने बीच-बीच में यह इस तरह से और देखना इसके उपर मैंने यह दो सलाई उल्टी बना ली है और एक सीधी है हम आई इसमें बुनाई डालने जा रही हूँ देखना पहला फंदा हमने इना बुना ले लिया दूसरा फंदा हमने ये सीधा बुना ये फंदे हम सीधे बुनेंगे ये फंदे हमने सीधे बुन लिये दिखना है एक एक डू तीन चार पांच छे साथ आठ ये आठ फंदे हमने सीधे बुन लिये एक फंदा हम ये उल्टा बुने इस तरह से हमने एक फंदा हमने उल्टा बुन लिया और ये वाले फंदे जो पीच में ये जहां हमने दो स्लाय उल्टी दो सिधी उतारी थी यहां हमने बुनाई डालनी है तो यहां एक फंदा जहां हमने ये उल्टा फंदा बुना है इसके बराबर हमने एक फंदा ये सीधा बुन लिया और अब जहां हम ये जो हमारे फंदे हैं ये देखना ये हमारे एक फंदा मैंने उतार लिया ये साथ फंदे इसमें बचे सलाई में साथ फंदे हैं ये जो हमारे बीच के ये चार फंदे हैं ये हमें देखना इस वाले फंदे के इधर के साइड ये एक फंदा हमने इधर करना है ये और ये दो फंदे हमने इधर लेने हैं, इस तरह से, और ये हम सीधे बुलेंगे, अब ये वाले जो हमारे दो फंदे हैं, इनको भी हमें इसी तरह से करना है, पहले हमने ये वाला फंदा बुलना है एक, ये वाला ये दो फंदे हमने इधर की साइड लेने हैं, देखना इस तरह से ये हमने फंदे बदल के सीधे ही बुलने हैं, और ये वाला जो साइड का फंदा है, इसको भी हम सीधा बुलेंगे, और ये वाला फंदा है, इसको हम उल्टा बुलेंगे, यह एक फंदा हमने उल्टा बुन लिया यह फंदे हम सीधे बुनेंगे यह 8 फंदे हमें बीज में सीधे बुनने है देखना यह हमारा गांठ वाला फंदा है इसके बाद में 1,2,3,4,5,6,7,8 यह 8 फंदे हमारे सीधे हो गए इसके बाद में हमें एक फंदा उल्टा बुनना है और एक फंदा हमने सीधा बुनना है अब ये वाला फंदा हमें इधर लेना है, ये दो फंदे हमने इधर लेने हैं और ये हम सीधे बुन देंगे ये एक फंदा हमने इधर ले लिया, दो इधर की साइड और इनको हम सीधा बुन देंगे इधर पी हमें ये फंदे इसी तरह से करने हैं पहले हम ये वाला एक फंदा बुनेंगे ये दो फंदे हम बाद में बुनेंगे ये देखना ये हमने ये सीधे सीधे बुन दी है ये फंदे हमने और ये वाले फंदे भी हम सीधे बुनेंगे वो हमारे साइड गे बुचे है ये हमारी सीधी साइड कम्पलीट हो गई पहला फंदा हमने बिना बुना ले लिया जो हमारे बुनाई वाले फंदे हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे ये हमारी बैक रोग है देखना ये बुनाई वाले फंदे हमने उल्टे बुन लिये और ये वाले फंदे अब हम जो इस वाली बुनाई के जो उपर वाले फंदे हैं ये हमने तो सलाई हमारी उल्टी आ गई अब हम इधर से इनको उल्टी साइड से हम इनको सीधा बुनेंगे देखना हमने सीधे बुन लिये अब ये हमारे बुनाई वाले फंदे आ गए अब हम इनको उल्टा बुनेंगे ये बुनाई वाले फंदे हमने उल्टे बुन लिये अब ये वाले फंदे हमें फंदा इधर के तरफ करेंगे और इनको हम सीधा बुनेंगे हुआ कुए कुए यह देखना यह हमारी बैक साइड है इधर से इस तरह से दिखती हैं अब हम सीधी साइड आ गए कि यह हमारी सीधी साइड है मगर यह बुनाई के उपड़ जो मठंदे हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे कि देखना भागा पीछे के साइड ले जाएंगे और फिर यह तीन फंदे हमें दो फंदे एक फंदा हमने इधर की साइड करना है तब दो फंदे हमने इधर की साइड करने है और इनको हम बाद में सिधा सिधा बुन देंगे देखना इधर पी हमारे ये तीन भंदे हैं इनको भी हम इसी तरह से ये एक भंदा हम पहले बुनेंगे ये दू भंदे हम बाद में बुनेंगे फिर हम धाग आपने तरफ खरेंगे और ये फंदे हम आठ फंदे उल्टे बुनेंगे ये आठ फंदे हमारे बुनाई के उपर ये उल्टे बुने है एक फंदा इनने साइड में है जो हमारा सुरू से ही चला रहा है ये अलग है सारे मिलाखे ये हमारे 10 फंदे हो जाते है फिर धागा हम पीछे की साइड ले जाएंगे और ये बुनाई वाले फंदे इसी तरह से हमको इधर की साइड के फंदे ये वाला फंदा एक हम फंदा इधर करना है और ये दो फंदे हमने देखना इधर के साइट करने है और ये खंदे हम सीधे बुनेंगे ये देखना ये तीन फंदे हैं हमारे बुनाई वाले ये एक फंदा हम पहले बुनेंगे ये वाला एक फंदा हमने पहले बुन लिया और ये तो फंदे हम बाद में बुनेंगे ये साइड में हमारे दो फंदे बचे इनको भी हम सिधा बुन लेंगे ये हमारे सीधी साइड कम्प्रेट हो गई देखना हम बैक साइड पहले पहला फंदा हमने बिना पुना ले लिया ये बुनाई वाले फंदे हैं हमारे ये हम सीधे बुनेंगे इधर चे हम उन्टा बुनेंगे इनको यह हमारी back side है, इनको हम उल्टा बनेंगे देखना है, बनाई के उपर जो दो सलाई मैंने सीधी और दो उल्टी बनाई है यह इधर के side, दो सलाई मैंने फूरी हो गई, उल्टी, अब यह मुझे सीधी बनानी है तो यह सारी सलाई मुझे इधर की side से उल्टी बनी है यह एक फंदा इधर से सीधा बनाई है यह फंदा मैंने सीधा बन लिया यह और यह वाला फंदा धागा अपने तरफ और यह सारे फंदे उल्टे बनने है और देखना यह एक फंदा यह मैं सीधा बनना है धागा इधर की side और यह फंदा सीधा एक फंदा मैं सीधा बनना है और धागा अपने तरफ यह फंदे उल्टे बनने हैं देखना यह फंदा यह फंदा यह सीधा बनना है धागा अपने तरफ यह फंदे उल्टे बनने हैं देखना यह हमारी back side complete हो गई हम सीधी side आ गए पहला फंदा बिना बनना ले लिया और यह फंदे हमने सीधे बनने हैं यह फंदा हमारा जो इधर से उल्टा चल रहा है यह धागा अपने तरफ करेंगे और यह उल्टा बनेंगे इधर का पीछे की side ले जाएंगे और यह जो हमारे बुनाई वाले फंदे हैं यह इस बार हमें change नहीं करने हैं पलटने नहीं है इनको हम सीधा बनेंगे देखना इस तरह से हमने सीधे बुन लिए और यह side में जो यह फंदा है इसको हम उल्टा बनेंगे धागा पीछे की side ले जाएंगे और यह वाले फंदे हम सीधे बनेंगे धागा अपने तरफ एक फंदा यह हम उल्टा बनेंगे धागा पीछे की side ले जाएंगे और यह हमारे बुनाई वाले फंदे आ गए इनको हम सीधा बनेंगे कि यह तेखना यह हमारी सीधी side complete हो गई हम back side पर आ गए पहला फंदा बिना बुना लेंगे यह हमारे बुनाई वाले फंदे हैं side में कि इनको हम उल्टा बुनेंगे इसको हम सीधा बुनेंगे यह एक फंदा यह तेखना यह दो सलाई हमारी पूरी हो गई अब हम सीधे बुनेंगे यह हमारी उल्टी side में अगर यह फंदे हम सीधे बुनेंगे देखना यह बुनाई के बीच वाले जो फंदे हैं यह हमने सीधे बुन लिए हम मेरे बुनाई वाले फंदे आ गए यह मुझे उल्टे बुनने हैं इनको मैं उल्टा बुनूँगी यह 8 फंदे हैं देखना यह बुनाई वाले 8 फंदे मैंने उल्टे बुन लिए अब यह वाला फंदा यह मैं सीधा बुनूँगी और यह वाले फंदे भी सीधे बुनने हैं मेरे बैक साइड कम्प्लीट हो गई देखना हम सीधी साइड आ गए पहला फंदा बिना बुनना ले लिया यह सीधी साइड है मगर यह 8 फंदे उल्टे बुनने हैं यह तेखना यह बुनाई के साइड वाले जो 8 फंदे हैं यह मैंने उल्टे बुन लिये और बुनाई के साइड में एक फंदा है यह हरवारी हमें उल्टा बुनना है यह वाला फंदा यह मैंने उल्टा बुन लिया अब धागा पिछे की तरफ यह हमारे बुनाई वाले फंदे आ गए यह वाला फंदा जो है हमारा एक फंदा इसको हम पहले बुनेंगे पहले यह दो फंदे हमने इधर की साइड लिये थे अब हम यह दो फंदे अंदर की साइड लेने हैं तो इसलिए हम यह एक फंदा पहले बुनेंगे इस तरह सें पहले बुनना है और ये तो फंदे बाद में बुनेंगे ये जो हमारे बीच में तो फंदें हैं ये हम सेध्य कुन लेंगे ये हमारे तीन फंदे ये भी हम ऐसी तरह से बिनने है पहले हमें ये दो फंदे बुनने हैं देखना है दो फंदे हमने बुन लिए और ये एक फंदा हम बाद में बुनेंगे ये बुनाई की साइड वाला जो फंदा है इसको हम उल्टा बुनेंगे इस तरह से ये वाले फंदे भी हमने उल्टाइब बुनने हैं देखना ये फंदे हमने उल्टे बुन लिए अब हम भागा पीछे की तरफ ले जाएंगे ये हमारे बुनाई वाले फंदे आ गए एक फंदा हम पहले बुनेंगे जो अंदर की साइड का फंदा है वो हम पहले बुनेंगे एक और ये दो फंदे बाद में बुनेंगे जो बीच में हमारे दो फंदे हैं इनको हम सिधा बुन लेंगे देखना इसी तरह से दो फंदे हमने पहले बुनने हैं और ये एक फंदा हमने बाद में बुनना हैं इस तरह से बुनने हैं हमको ये हमारे साइड वाले फंदे हैं इनको हम सिधा बुन लेंगे ये हमारी सीधी साइड कम्प्लीट हो गई हम बैक साइड पर आ गए पहले फंदा हम बिना बुनना लेंगे दूसरा फंदा पुन लेंगे ये पंदे हमने उल्टे-पुनने हैं ये बुनाई वाले फंदे हमने उल्टे-पुनने हैं यह देखना है बुनाई के साइड में जो हमारा एक फंदा इजर से सीधा चल रहा है इसको हम धागा तिछे की तरफ करेंगे और यह फंदा हमने सीधा बुनना है धागा अपनी तरफ करेंगे और यह वाले फंदे जो बुनाई के साइड वाले फंदे हैं एक फंदा तो हमने सीधा बुनना है यह वाले जो हमारे फंदे हैं इनको हम पूर्टा बुनेंगे देखना है पीच में हमने आठ फंदे उल्टे बुन लिए धागा पीछे की तरफ ले जाएंगे और यह फंदा सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी तरफ लाएंगे यह बुनाई वाले फंदे हैं हमारे इनको हम सीधा बुनेंगे इनको भी जो बुनाई के यह साइड वाला फंदा है एक हम सीधा बुनेंगे और यह वाले फंदे हम यह बी उल्टे बुनेंगे कि अ देखिए हमारी बैक साइड यह धर से कंप्लेट हो गई हमारी सीधी साइड आ गई पहला फंदा हमने बिना बुना लेनिया और यह फंदे हम सीधे बुनेंगे देखना है बुनाई की साइड वाला फंदा है इसको हम उल्टा बुनेंगे दागा हम पीछे की तरफ ले राएंगे और यह हमारे बुनाई वाले फंदे हैं यह फंदा हम सीधा बुनेंगे और यह दो फंदे हमने यह एक फंदा पहले बुनना है यह दो फंदे बाद में बुनेंगे देखना इस तरह से ये वाला फंदा हमें पहले बुन लिया और ये तू फंदे हम बाद में बुनेंगे इसी तरह से हमें ये तीन फंदे हमारे ये एक फंदा हमें बाद में बुनना है पहले हम ये तू फंदे बुनेंगे ये वाला फंदा हम पहले बुनेंगे और ये वाला भी एक फंदा हम बाद में बुनेंगे ये वाला फंदा हम सिधा बुनेंगे बनाई के साइड वाला फंदा हम ये उल्टा बुनेंगे धागा पिछे के तरफ और ये फंदेंगे हम सिधे बुनेंगे यह फंद हम उल्टा बुनेगे अधागा पीछे की तरफ हमारे बुनाई वाले फंदे हैं यह फंद हम सिधा बुनेगे यह वाले 2 फंद हम बाद में बुनेगे पहले हम यह एक फंदा बुनेगे ये दो फंदे हम बाद में बनेंगे य एक फंदा, ये वाला फंदा हम बाद में बनेंगे और ये वाले दो हम पहले बनेंगे देख न यहींवाइसा निकालकर भी आप बन सकते हैं झाल 2 फंदे हमने पहले बुनगे, ये वाला फंदा हम बाद में बुनेंगे ये हमारे बुनाई वाला फंदा है, इसको भी हम सिधा बुनेंगे side वाले फंदे भी हम सिधे बुनेंगे कि देखना यह हमारे बैक साइड आ गई यह हमारे बुनाई वाले फंदे हैं पहला फंदा मैंने बिना बुना ले लिया यह फंदे हमने उल्टे बुनने हैं कि दागा पीछे के साइड लेंगे और यह एक फंदा यह हम सिधा बुनेंगे यह वाले फंदे भी हम इस बार उल्टे साइड से सिधा ही बुनेंगे कि दागा पीछे के साइड ले जाएंगे और यह फंदा हमी यह वाला फंदा हम सिधा बुनेंगे और यह वाले फंदे 20 बार हम सिधा ही बुनेंगे यह हमारी बैक साइड है मकर यह हमने यह वाले फंदे हमने सिधा बुने यह हमारी बैक साइड कम्प्रेट हो गई अब हम सिधी साइड आ गए देखना आप इसी तरह से इस बुनाई को डाल सकते हैं यह तसलाई में यह हमारी बुनाई कम्प्लेट हो जाती है आप इसी तरह से इसको डाल सकते हैं आपको हमारी वीडियो पसंदाए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सस्क्राइब करें थैंक यू